तो आपको रेक्कमेंट करूंगा इस फीचर को इस एप्लिकेशन को जरूर हमेशा माइन में रखे आपका फोन लॉस हो या चोरी हो जाए तो इस समय पर फाइंड माडिवाइस बहुत काम की चीज है आप किसी और के फोन में प्लेस्टोर से आप फाइंड माडिवाइस डाउनलोड करके गैस साइन इन करके मेसेज दे सकते हो आप अपने फोन में लॉक लगा कर तो mr. आपके साथ चेर जरू करें ताकि जान के पास जानी चाहिए और दोस्तो एक इंपर्टन नोटीस है आप लोगों के लिए stay home stay safe तो मैं हूँ आपका दोस्त जीतुराज चरे शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को तो चले दोस्तो जान लेते हैं find my device के बारे में कुछ basic find my device आपको मिल जाएगा play store में जब आपका mobile miss हो जाए या loss हो जाएगा तो आप find my device play store से application इंस्टॉल कर सकते हो किसी भी device में android devices ठीक है तो यह उसने कहा आप रिंग दे सकते हो अपनी डिवाइस से इस find my device application से secure कर सकते हो और erase कर सकते हो ठीक है अब देखते हैं हाँ पर क्या क्या options है गूगल प्रोटेक्ट ही है ठीक है अब इसने कहा कि continue आपको जो है मेरे phone में जो mail ID इसी के साथ continue करना है या फिर sign in a guest करना है तो आप जो है sign in a guest में आपको जाना है और यहां पर आपको edit box मिलेगा यहां पर edit box में आपका mail ID और आपको password डाला है तो जो है आपके सामने open हो जाएगा आपका जो mail id में जो mobile login है वो आपको यहाँ पर open हो जाएगा ठीक है तो मैं यहाँ पर फिलाल same account से continue करूँगा ठीक है continue करूँगा पासवड डाना है मुझे पासवड डाना है मैं तो दोस्तो मैंने हाँ पर पासवड डाले है ठीक है मैंने हाँ पर पासवड डाले है अब में next करूँगा ठीक है साइन इन करेंगे लोकेशन मांग रहा है तो लोकेशन देंगे हम लोग पिलाल इसको इसने कहां यह जो डिवाइस से मैंने साइड़न के यह डिवाइस से मैंने रिड़मी नोट 7 प्रो है ठीक है तो अब यहाँ पर मुझे इसके बारे में अप्शन बताएगा गूगल मैप जो लोकेशन आपकोους गुगल मैप में आपको इस डिवाइस की जो एक्जिट लोकेशन वह देखने के लिए मिल सकती है नोट सेवन प्रो सेलेक्टेड है यहां पर ठीक है एम थर्टी यह डिवाइस भी मेरे फोन के साथ साइन इन है तो मैं अभी बाद में आपको इसमें सेलेक्ट करके दिखाऊंगा और क्या-क्या ओप्शन है वह अलाव होते हैं कि नहीं वह भी दिखाऊंगा देखिए इसने कहां शाओमी रेटमी नोट 7 प्रो मेरे हाथ में है इसको यह पता है ठीक है और बैटरी लेवल जो है उसने पूरा अनॉंस कर दिया है डिवाइस इंफोमेशन आपको डिवाइस के बारे में जानने के लिए मिलेगा रिफ्रेश कर सकते हो यहां से प्ले साउंड कर सकते हो में प्ले साउंड नहीं करूंगा क्योंकि मेरे ही फोन में साउंड बजेगा डिवाइस को सिक्यूर करना अब डिवाइस को सिक्यूर करना मतलब यहां पर क्या हो गा कि दो एडिट बोक्स आपको मिलेंगे एक एडिट बोक्स में आपको पैस्वर्ड डनला आए और एक एडिट बोक्स में मेसेज डनला और शीक्ख कर दिना जयसे अब सीक्र कर दोंगे तो आपका डिवास्त लॉक हो जाएगा आप सामने वाला आपकी डिवास्त को ओपन नहीं कर पाएगा अब यहàng आप in 2 ऑख यहां पर डिशेबल कि हूँ है क्योंकि में मेरा हाथ में यह फोनर मैं ससाइन इन किया वह है इसके लिए Erase device is disabled है फिक है तो आप में मेरे जो Samsung M30 उसको सेल्थ करता हूं थां सामसंथा में 30 का मैं मoga सेल्थ किया ठीक है अब Samsung M30 को मैंने सेलिक किया डिवाइस के साथ कॉंटेक्ट हो रहा है उसमें 92% चार्जिंग के सब इसने बता दिया है रिफ्रेश कर सकते हैं अब है तो फोन मेरे पास ही लेकिन थोड़ा सा दूर है हम लोग देखते है मैं प्लेडा क्लिक करूंगा तो मेरे दुस्रे फोन मैं साउन बचता हिर नहीं प्रैक्टिकल करके देखते है प्लेडा कि लेडा है कि अपास है अपलोगों ने देखा मेरे जो है दूसरी में आपको टार्ट का प्ले साउंड करके दिखा है क्योंकि मेरे सेम फोन में ।ो प्ले हो चुका है यह फिर से प्ले साउंड का बटन दे रहा है मुझे देखे बताएगा कितने समय तक साउंड प्ले हुआ 30 सेकंद तक चला 35 तक इसका टाइमिंग है वह तहा है ठीक है इसने पोचे आपका डिवास आपको मिला या नहीं अगर नहीं मिला तो इसको सुक्यर कर सकते हो फिर से play sound कर सकते हो मैं back करूंगा ठीक है play sound हम लोगों ने देखा अब secure device में हम जाएंगे तो अभी जांगा क्योंकि पासवॉर्ड और ौइ अब को मिलेंगे मैं ओर लिदी आपको बता रहा हूँ अ को मिलेंगी एक में आपको पासवर्ड चाहा सब्सक्राइब जाए गाए और अगर फोन को स्विच ऑफ करने से रिंग नहीं प्ले होगी लेकिन आप सिक्यर करके रख सकते हो जब भी फोन सामने होला आउन करेगा अगर उसमें सिम कार्ड होगा और नेट से अगर कनेक्ट हो जाएगा तो उसका फोन तुरंत लॉक हो जाएगा ठीक है यहां यहां पर आगे और इरेज डिवाइस का करना है आपको तो इससे होगा यह कि आपका यह मेल आइडी है इस फोन से हट जाएगा और उसके बाद यह डिवाइस पूरी तरह से जो है फॉर्मेट हो जाएगा ठीक है तो यही बैसिकली ऑप्शन से इसके अंदर इस तरह से आप फाइंड मा डिवाइस को यूज कर सकते हो और इसमें more option भी है more option में help का option है आप इसके लिए कुछ help आपकर चाहिए तो आप help ले सकते हो ठीक है तो वीडियो अगर पसंद जाए तो सबके साथ शेयर कीजिए like कीजिए मैं हूँ आपका दोस्त जीतु राज मिलते हैं फिर किसी और episode के साथ तब तक के लिए हुआ है